हेलो एवरीवन, गुड इवनिंग, नमस्ते। कैसे हैं आप लोग? I hope सभी बहुत अच्छे होंगे और मैं भी ठीक हूँ। अभी हो रहा है शाम वाला टाइम और मैं लगी हूँ शाम का जो है ना मतलब नाइट का खाना बनाने में। तो आज हम बनाएँगे चावल का पिट्ठा और ये ना बहुत ही अच्छा लगता है खाने में। और क्या आप लोगों के घर बनता है? तो हमारे यहाँ तो ज़रूर ठंड में बनता ही बनता है। तो अभी ना मैं सारा तैयारी में लगी हुई हूँ और आप लोग आप सबका इसी बीच बहुत सारा कमेंट भी आ रहा है कि दी आप ब्लॉग क्यों नहीं डाल रहे हैं, तो ब्लॉग डालिए। तो डियर मैं बताना चाहती हूँ कि मैं बहुत ज़्यादा अकेली हूँ और दो बच्चे को संभालना, घर को संभालना और इतना ज़्यादा ठंड तो कभी-कभी ना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाती है घर के सारे काम को मैनेज करना तो बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हो जाता है, जिसके वजह से ना मैं थोड़ा अभी मतलब कोई कोई दिन तो मुझे ना एडिट करने का भी टाइम नहीं मिल पाता है, क्योंकि बाबू है ना, जब बाबू सोई रहती है ना तो मैं जल्दी जल्दी से सारा काम निपटाती हूँ और फिर मैं सोचती हूँ कि ब्लॉग एडिट करूँ तो तब बाबू उठ जाती है, जगी रहती है, तो फिर मुझे बहुत ज़्यादा मतलब ऐसी बहुत छोटी छोटी प्रॉब्लम है जो कि मुझे फेस करना पड़ता है, जिसकी वजह से मैं वीडियो नहीं डाल पा रही हूँ रेगुलर। और मेरा ना बहुत रहता है कि मैं डालूँ डालूँ, लेकिन सोच कर भी मैं नहीं डाल पाती हूँ। तो कुछ कुछ ऐसी मुश्किलें हैं और हमारे जो अच्छे सब्सक्राइबर हैं वो तो मुझे समझते हैं कि काम कितना हो जाता है। और यहाँ देखिए बातों ही बातों में जो चने की दाल थी ना, सारा मैं ना यहाँ पे पीस करके तैयार कर ली हूँ। चने की दाल में मैंने बस दो तीन लहसुन की कली डाली थी और एक हरी मिर्च से मैंने तैयार कर लिया है पीस करके, और उसमें मैं नमक डालूँगी। और यहाँ पे ना मैं गर्म पानी में इसे अच्छे से गूँथूँगी। जो ये चावल का आटा है ना, इसे मैं गर्म पानी में, और यहाँ पे कढ़ाई चढ़ी हुई है अभी तक, और इसे गर्म पानी में इतने अच्छे से इसको गूँथ लूँगी ना, तो ये वाली क्या होती है ना, बहुत सॉफ्ट लगती है खाने में। तो जब हम बनाते हैं ना तो पिट्ठा इसी तरह से बनाते हैं। और मुझे सारा चीज़ अकेले करना पड़ता है ना, तो बहुत कभी-कभी मुश्किल हो जाती है। तो ये सब चीज़ में ना कभी दो दो लोग रहते हैं ना तो फिर बहुत आराम से हो जाता है, लेकिन मुझे ये सारा अकेले करना पड़ता है, तो हम क्या कर सकते हैं। तो चलिए फटाफट से हम बनाते हैं पिट्ठा। और किसको किसको पसंद है आप बताइएगा। हमारे पति देव को ना ये चिकना वाला बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है, जिसे आप अलसी बोल सकते हैं। आ, अलसी का जो ये मीठा वाला जो होता है गुड़ डाल के जो मैं बनाती हूँ, तो ये वाला इनको ना बहुत ज़्यादा पसंद आता है। और फ़िलहाल हम लोग भी खाते हैं, हम लोगों को भी अच्छा ही लगता है। और मैं सोची थी ना आलू और गोभी की सब्ज़ी वाला भी बनाऊँ, लेकिन नहीं बना पाई। क्यों नहीं बना पाई? क्योंकि टाइम थोड़ा सा था और फिर शाम में मुझे याद ही आया कि मुझे आलू गोभी वाला भी बनाना था, तो फिर थोड़ा पॉसिबल हो गया। अगर सारा चीज़ रहता तो मैं बना भी लेती। और यहाँ पे ना मैं जब भी बनाती हूँ ना पिट्ठा, तो मैं ना जो दाल वाला है ना ऐसे बेल बेल कर बनाती हूँ। बेलने के बाद ना क्या होता है, ये बहुत आसानी से बन जाती है।
और अगर आप सबको ये पता नहीं है ना तो आप लोग भी इस तरह से ट्राई करिएगा बहुत आसानी से। आप जब इसे बेलें ना तो थोड़ी सी चावल का आटा रख ले, ताकि आप उसे ना डिप कर सके इस आटे में और इस तरह से लोई करके, बेल करके और आप जो भी इसमें भरना चाहते हैं वो रेडी कर लीजिए। और इधर ना मैं पानी उबलने के लिए चढ़ा दी हूँ और यहाँ पे सारा ही मेरा जो है ना बन के रेडी है। दाल वाला मैंने सारा बना लिया है और ये चिकना वाला जो मैं बनाऊँगी तो ये ना मैं सिर्फ़ हाथ के मदद से गोल करूँगी और फिर इसे बेलना नहीं होता है क्योंकि हमें इसे गोल ही रखना पड़ता है, इसे कोई आकार नहीं देना होता है। तो इसीलिए ना मैं इसे गोल ही रखूँगी और चलिए फटाफट से हम भर लेते हैं इसे भी। इधर जो मैं पानी उबालने के लिए चढ़ाई हुई थी ना तो वो बहुत अच्छे से उबल चुका था। तब जाके मैंने जो दाल वाला भर के जो फील करके मैं रखी हुई थी ना तो वो सारा मैं इसमें डाल देती हूँ और बहुत अच्छे से उबाल आने देती हूँ। इसमें जब उबाल आएगा ना तो जितने भी मेरे ये बगिया है, पिट्ठा है, ये क्या होगी ना, ये खुद में खुद ऊपर ऊपर होने लगेगी। तो इसका मतलब हम समझ जाएँगे कि हमारा जो है ना, पिट्ठा एकदम अच्छे से अंदर से पक चुका है। तो ऊपर आ गया था, फिर यहाँ पे मैंने अलट पलट के करीब इसे पूरे सींचने में ना दस मिनट तो लगा होगा एकदम। पहले मैंने धीमी आँच में सिंझाया, फिर उसके बाद ना हाई कर दी थी और तब जाके बहुत अच्छे से सीन चुका था, मैं निकाल दी और इधर ना मेरा चिकना वाला भी रेडी है। और इसमें ना मैं सादा एक दो ना ज़रूर बनाती हूँ, कहते सादा बनाना चाहिए, नहीं तो ना दोष होती है, तो इसीलिए मैं सादा भी बना दी यहाँ पे। बस यही रहा आज का हम लोगों का खाना और यही था, सब लोगों ने खाया पिया। और ये हो रही है दूसरी सुबह और मैं कर रही हूँ सुबह के नाश्ता की तैयारी। ठंड काफ़ी ज़्यादा है। मैं क्या की हूँ ना, नहा धोआ कर पूजा पाठ करने के बाद जैसे ही मेरा उधर का काम ख़त्म होता है ना तो फिर मेरा किचन का काम स्टार्ट हो जाता है। तो मैं अभी आ गई हूँ किचन में। छोले की मैं इधर सब्ज़ी बना रही हूँ और इधर ना मैं सारा चीज़ तैयार करके रख ली हूँ, तो जाके मैंने अपना व्लॉग स्टार्ट किया है। सबसे पहले ना मुझे इसके लिए मसाला तैयार करना था जो कि मैं कर ली हूँ। इधर जो आप देख सकते हैं प्लेट में यहाँ पे प्याज और टमाटर मैं काट कर रखी हुई हूँ। मैं कोई भी सब्ज़ी में मतलब जो होता है ना प्याज और टमाटर खड़ा काट कर ही डालती हूँ साबुत, बिल्कुल भी हम इसे पीसते नहीं हैं। और पीसा हुआ का स्वाद मैंने पीस कर भी बनाया है तो उससे काफ़ी ज़्यादा बेहतर होता है जो हम साबुत काट कर के जो डालते हैं वो। तो हम जब भी बनाते हैं ऐसे ही बनाते हैं, मुझे पीसा हुआ वाला बिल्कुल भी सही नहीं लगता है।
और यहाँ पे ना मैं जो थोड़ा सा भी मुझे थोड़ा सा भी टाइम मिल रहा था ना कि जैसे मसाला वगैरह भूनने में थोड़ा टाइम लगता है तो बीच बीच में मैं ना बाबू को भी जाके देख के आती थी रूम में कि बाबू जगी तो नहीं है, अगर जग जाती है ना तो फिर वो नींद में बहुत ज़्यादा डरती है अभी तो वो ज उठती जब भी है ना तो फिर वो डर के ही उठती है और की वजह से ना रोने लगती है। तो फिर मैंने यहाँ पे चेक भी कर रही थी तो फिर बातों ही बातों में मेरा मसाला भुन चुका है। मैंने यहाँ पे आलू जो है ना फ्राई कर ली थी, आलू और छोले दोनों ही डालकर अभी इसे ना करीब पाँच से छः मिनट तक अच्छे से मसाले के साथ मिक्स करूँगी और फिर जाके यहाँ पे हो गया था तो मैं ग्रेवी के लिए पानी यहाँ पे डाल दी हूँ और चलिए फटाफट से हम बना लेते हैं रोटी। तो रोटी ही मन हो रहा था खाने का क्योंकि अभी ना इधर कुछ दिन पहले से ही ना तेल वाला सब खा खा के ना तेल वैसे बहुत ख़राबी करता है, तेल हम लोग जल्दी ना नहीं खाने का कोशिश करते हैं, लेकिन जब हम लोग पूरा बोर हो जाते हैं ना मतलब रोटी चावल दाल खा कर के, तभी जाके फिर हम लोग कुछ अलग से बनाते हैं, नहीं तो हम लोगों का सिंपल खाना रहता है रोटी। और रोटी दाल चावल से बढ़ के तो हम, मुझे लगता है कि कुछ है ही नहीं। आप रोटी चावल खा कर के पेट भर सकते हो, अगर आप कभी अपने खाने में कुछ अलग से आ, मतलब शामिल करो ना, जैसे कि आ, जैसे हो गया ना छोले भटूरे या कुछ अलग भी, मतलब कुछ भी आप यहाँ पे यूज करिए ना, तो क्या होता है ना, ऐसा लगेगा कि हमने खाना कुछ खाया ही नहीं है, ऐसा फील होता है। लेकिन आप वही दो रोटी ही खा लो तो रोटी खाने से पता नहीं मन भर सा जाता है, क्योंकि ये हमारा रोज़ का खाना है, इसी वजह से शायद और कुछ हम अलग से खाते हैं तो खाया सा बुझाता ही नहीं है। मैंने ऐसा फील किया है कि आप लोगों को भी ऐसा लगता है। और बस यहाँ पे मेरा नाश्ता हो गया तो सुबह का सब लोगों को मैंने नाश्ता कराया और बाकी जो काम थे ना वो मैं लग गई हूँ करने के लिए। और आज ना मुझे चावल नहीं बनाना है क्योंकि आज है एकादशी और कहते एकादशी के दिन ना चावल नहीं बनाने चाहिए, इसी वजह से ना मैं नहीं बनाती हूँ। वैसे तो मैं बना लेती हूँ लेकिन जब मुझे याद रहता है ना तो फिर मैं नहीं बनाती हूँ। एक्चुअली मैं आज मेरी सिस्टर फ़ोन करके बताई कि दी आज एकादशी है तो फिर मैं नहीं बना रही हूँ चावल। और फिर जाके ना मैं फटाफट से यहाँ पे किचन की साफ़ सफाई वगैरह कर लेती हूँ। तो बस मेरा रूटीन कुछ ऐसा ही होता है जो शुरुआत ही आप लोगों से होती है और रात की एंडिंग मैं अपने फैमिली के साथ करती हूँ, क्योंकि मैं कोशिश मतलब नहीं करती हूँ नाइट का वीडियो आप लोगों से शेयर करने के लिए, क्योंकि सेम ही रहता है। जैसे आप मेरा सुबह का जो देखते हैं ना रूटीन, बस सेम वैसा ही रहता है, कुछ बनाना और खिलाना, बस खाना, <laughs> बस यही होता है। I hope आप सभी को ब्लॉग अच्छा लगा होगा। मिलते हैं बहुत जल्द प्यारा सा ब्लॉग के साथ, तब तक ले टाटा my all YouTube.